नमस्कार, आप सभी देख रहे हैं SPN9news और मैं हूं आपके साथ नैन्सी। कहां गए गुरु, ये सवाल लगातार उठ रहा है। कहां पर हैं navjot singh sidhu? जी हां, जब से navjot singh sidhu ने अपने इस्तीफे का ऐलान कर दिया है और उन्होंने ऑफिशियल तौर पर Twitter पर अपने लेटर को पोस्ट किया जो उन्होंने rahul gandhi को दिया था, और उसके बाद जब ये सवाल उठने लगे कि उन्होंने राहुल को क्यों, कैप्टन amrinder singh को क्यों नहीं दिया, तब उन्होंने कैप्टन amrinder singh को भी अपना ये लेटर पोस्ट कर दिया। अब ऐसे में सवाल ये उठ रहा था बीते दौरान से कि navjot singh sidhu आखिरकार गए कहां। हाल ही में एक बड़ी खबर सामने आ रही है कि सिद्धू के परिवार में भी सन्नाटा छा गया है और सि-, सिद्धू जो हैं अपने कार्यभार को जहां पर वो नहीं संभाल रहे थे तो अपने वो निवास भी नहीं पहुंचे। सवाल यही है कि कहां गए navjot singh sidhu, क्योंकि बीते दौरान पंजाब की राजनीति में काफी उथल-पुथल देखी गई और कहीं ना कहीं कैप्टन और सिद्धू के बीच बगावत के सुर उठ रहे थे। ना तो कैप्टन amrinder singh अपना फैसला बदलना चाहते थे और ना ही सिद्धू जो है अपने नए बिजली विभाग की जिम्मेदारी ले रहे थे। ऐसे में तमाम पार्टी के नेता यहां पर सिद्धू और कैप्टन amrinder singh पर सुलह करते हुए देखे गए, उन्हें मनाते देखे गए कि इन दोनों के जो बगावत के सुर हैं वो थम जाए, उन दोनों के बीच सुलह हो जाए। ऐसी तमाम चीजों के लिए यहां पर पार्टी के तमाम नेताओं ने मेहनत की, मगर एट द एंड द फैसला ये निकला कि navjot singh sidhu ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया। यानी कि कहीं ना कहीं यहां पर साफ तौर पर यह देखा जा रहा है कि कैप्टन amrinder singh की जीत हुई और navjot singh sidhu यहां पर झुके भी, मगर अब कहां गए navjot singh sidhu, ये सवाल लगातार उठ रहा है, जो हम आपको इस रिपोर्ट के जरिए दिखाएंगे कि आखिरकार सिद्धू कहां गए, कब गए और कहां पर हैं। आप देखिए हमारी ये खास रिपोर्ट। पंजाब की राजनीति में एक नया रुख तब आया जब navjot singh sidhu ने अपने इस्तीफे का ऐलान किया। जी हां, यहां पर navjot singh sidhu जो है साफ तौर पर अपना इस्तीफा दे चुके हैं और इस्तीफे के बाद से ही अब हाल ही में एक बड़ी खबर सामने आ रही है जहां पर कहा यह जा रहा है कि navjot singh sidhu एक बार फिर अज्ञातवास पर चले गए हैं। उनके घर में भी सन्नाटा छाया हुआ है। वो कब गए, कहां गए, इस बारे में भी किसी को कोई जानकारी नहीं है। श्री राम तीरथ चौक के नजदीकी स्थित होली सिटी कॉलोनी स्थित उनके घर के प्रवेश द्वार के दाएं और बाएं तरफ सफेद रंग के शेरों की दो बड़ी मूर्तियां स्थापित करके सिद्धू ने अपने व्यक्तित्व का संदेश दे दिया। अब वही नवजोत सिंह सिद्धू इस्तीफा देने के बाद एक बार फिर से अज्ञातवास में चले गए। शेरों की मूर्तियां उसी तरह खामोश खड़ी नजर आ रही हैं जैसे इस पूरे आक्रमण के दौरान सिद्धू ने चुप्पी को साधा था। रविवार को पूरा दिन सिद्धू ध्यान लगाकर बैठे रहे। बीच में उन्होंने अपने घर में भी बने शिवालय में बैठकर विधि विधान से पूजा अर्चना की। पत्नी डॉक्टर नवजोत कौर सिद्धू और कुछ अन्य पारिवारिक मित्रों के साथ विचार विमर्श भी किया। सिद्धू देर रात घर से रवाना भी हो गए। रविवार को उनके निवास स्थान पर उनकी सुरक्षा में तैनात पंजाब पुलिस के जवान उनकी कई गाड़ियां खड़ी देखी गई। सोमवार सुबह उनके बंद पड़े घर में सुरक्षा कर्मियों की एकमात्र गाड़ी खड़ी थी। इस गाड़ी से कुछ ही दूर पर डॉक्टर सिद्धू की गाड़ी दिखाई दे रही थी। सिद्धू अपने साथ सुरक्षा कर्मचारियों को भी ले गए हैं, इस बात की कोई भी जानकारी नहीं है। सिद्धू के निवास स्थान की तरफ तीन और सड़कें हैं। इन तीन सड़कों की तरफ आगे प्रवेश और निकासी गेट बंद है। कोई कोठी के भीतर भी नहीं आ सकता है, इसकी जानकारी नहीं है। यहाँ पर ऐसा लग रहा है कि नवजोत सिंह सिद्धू जो हैं वो एकदम से गायब हो गए हैं। इस्तीफा दिया और इस्तीफे के बाद पूरे मामले में, पूरे विवादों में देखा गया कि जब हर एक शख्स नवजोत सिंह सिद्धू को लेकर अपनी टिप्पणी दे रहा था, मगर नवजोत सिंह सिद्धू थे कि उन्होंने कुछ भी नहीं कहा और उन्होंने चुप्पी को वो साधे रहे। अब ऐसे में कहाँ गए नवजोत सिंह सिद्धू? क्या खत्म हुआ गुरु का सफर? क्योंकि यहाँ पर उनकी कोठी के आगे जो दो शेर हैं वो आज भी शेर वैसे के वैसे ही हैं जो उनके व्यक्तित्व को जगाते हैं, मगर कहीं ना कहीं सिद्धू का यूं इस तरीके से बिन किसी को कुछ कहे यूं चले जाना यकीनन ही कांग्रेस के लिए भी मुश्किल का समय है। कांग्रेस की मुश्किलों को बढ़ा रहा है और उनके चाहने वालों के लिए भी ये चिंता का सबब है कि आखिरकार नवजोत सिंह सिद्धू गए तो गए कहाँ।